Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप HDFC Securities में फिन निफ्टी में ट्रेडिंग करना चाहते तो कैसे आप ट्रेडिंग करेंगे HDFC Securities में, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपने HDFC Securities में अभी तक अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियो देखना है तो उसके लिए आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाना होगा। ठीक है, प्लेलिस्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको HDFC Securities के ऊपर वीडियो मिलेगा। आ, ये रहा वीडियो। सिंपल आप यह वीडियो देख करके अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, अब अकाउंट क्रिएट करने के बाद सिंपल हम HDFC Securities application को ओपन करेंगे। Then यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। ठीक है, लॉगिन करने के बाद आपको कुछ स्टार्टिंग में इंडेक्स देखने को मिल रहे हैं, तो हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे। सर्च बार पे क्लिक करके हम सर्च कर लेंगे Fin Nifty, Fin Nifty, okay, Nifty financial service, Fin Nifty आ चुका है यहाँ पे। ठीक है, इक्विटी में ये फ्यूचर्स में आप इसको देखना चाहते हो वो भी देख सकते हो। ऑप्शंस में अगर आपको देखिए यहाँ पे आपका फिन निफ्टी आ जाता है। ठीक है, अगेन हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं फिन निफ्टी। ठीक है, इक्विटी फ्यूचर्स, ये अलग से डिलीट हो जाता है, पता नहीं क्यों। तो सिंपल आपको यहाँ पे सर्च करना है। अब अगर आपको फिन निफ्टी के किसी कॉल ऑप्शन या फिर पुट ऑप्शन पे बाइंग या फिर सेलिंग करना है तो आप सिंपल उसका प्रीमियम का प्राइस डाल लीजिएगा। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे तेईस हज़ार पाँच सौ के फिन निफ्टी के कॉल ऑप्शन पे काम करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। एक्सपायरी आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा, कॉल और पुट सेलेक्ट कर लेना है। स्ट्राइक प्राइस आपका क्या रहना चाहिए वो आप लोग देख लीजिएगा। Then आपको सबमिट कर लेना है, वो आपका वहाँ पे फिन निफ्टी का आ जाएगा। ठीक है, then bye cell करना है वो आप लोग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग HDFC Securities में फिन निफ्टी में ट्रेडिंग कर सकते हैं। टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।